Hindi Club में आप सबका फिर से स्वागत है। मैं रमेश श्रीवास्तव आज आप लोगों से CTET में विशेषकर लैंग्वेज को लेकर के बात करूंगा कि लैंग्वेज में क्या उसके सिलेबस है, कितने नंबर्स के होते हैं और कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा नंबर उसमें ला सकते हैं। क्योंकि CTET में पेपर वन हो, वन टू फाइव या paper two six to eight हो, दोनों में दो लैंग्वेजेज के पोर्शन होते हैं और ये दोनों लैंग्वेज के जो पोर्शन है वो तीस तीस नंबर यानी कि तीस और तीस साठ नंबर के होते हैं। तो आज हम पूरे के पूरे इस पर डिस्कस करेंगे कि लैंग्वेज में आज हम विशेषकर वैसे बात करेंगे हिंदी की, लेकिन मेरा जहाँ तक मानना है कि हिंदी हो, इंग्लिश हो या संस्कृत हो या कोई भी भाषा हो, वो पूरे के पूरे लैंग्वेज के जो पोर्शन होते हैं वो एक ही सिलेबस पे आधारित होते हैं कि, कि उस उस भाषा की क्या समझ है और उस भाषा का का हम किस तरह से विकास कर सकते हैं और क्या सिलेबस होता है, इस पे हम लोग आज पूरी के पूरी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि CTET में ज़्यादातर बच्चे जो है वो लैंग्वेज फर्स्ट में हिंदी लेते हैं या इंग्लिश लेते हैं या कोई भी लैंग्वेज लेते हैं, संस्कृत लेते हैं। तो एक पोर्शन, एक लैंग्वेज जो होता है वो तीस नंबर, तीस क्वेश्चन उसमें होते हैं और ये जो तीस क्वेश्चन हैं वो तीस नंबर्स के होते हैं, जिसमें से तीस नंबर्स में पंद्रह नंबर के जो हैं वो आपके अनसीन पैसेज आते हैं, अपठित गद्यांश या अपठित पद्यांश। और देखिए एक्चुअली CTET जो है, जो एग्ज़ाम लेता है या CTET का जो एग्ज़ाम होता है वो टीचर्स के लिए होता है, जो ट्रेंड होते हैं वो टीचर्स के लिए होता है। तो ये एग्ज़ाम लेने का मेन इसका मकसद होता है कि आपको, आप किस तरह से बच्चों को पढ़ा सकते हैं, किस तरह से बच्चों में भाषा का विकास कर सकते हैं। तो इसमें जो अनसीन पैसेज मिलता है, अपठित गद्य गद्यांश होता है या अपठित पद्यांश होता है, कविता होता है पद में, तो आप पहले कभी उसको आप पढ़े नहीं होते हैं, कभी देखे नहीं होते हैं, अनसीन होता है, वो अपठित होता है।
तो उससे क्वेश्चंस पूछते हैं। उससे क्वेश्चंस जो है आपके पंद्रह क्वेश्चंस आते हैं अनसीन पैसेज से। तो उस पैसेज में आपका गद्य भी आएगा और पद भी आएगा, जो कि नौ नंबर और छः नंबर। गद्य से अगर नौ नंबर के क्वेश्चंस पूछता है तो पद से जो है आपके छः नंबर के क्वेश्चंस होंगे। टोटल मिला करके पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस जो है आपको लैंग्वेज फर्स्ट में या लैंग्वेज सेकंड में। देखिए, मैं बात अगर करूंगा तो सिर्फ आपका जो है सिर्फ एक लैंग्वेज के इसमें एक लैंग्वेज की तैयारी नहीं होगी, आपका दोनों लैंग्वेज की आज तैयारी मैं करवा दूंगा और दोनों लैंग्वेज के सिलेबस की मैं बात करूंगा। और किस तरह से महा जहाँ तक मेरा मानना है कि अगर कोई भी बच्चा CTET में अगर दो पोर्शन में, दो सब्जेक्ट में अगर 45 नंबर ला देता है तो वो किसी भी तरह क्वालिफाई करेगा, कोई रोक नहीं सकता है उसको, क्वालिफाई कर जाएगा। तो इसलिए आज मैं आप लोगों का दोनों लैंग्वेज का जो पोर्शन है, चाहे कोई भी हो, किसी बच्चे का इंग्लिश हो या हिंदी हो या संस्कृत हो या मराठी, कोई भी लैंग्वेज हो, हम उन दोनों लैंग्वेजेस की यानी कि साठ नंबर की आज मैं आप लोगों की क्या पूछता है, कैसे तैयारी करें, किस तरह से हमारा ज़्यादा से ज़्यादा नंबर यानी कि साठ में हमारा पैंतालीस से ऊपर यानी पचास नंबर तक आए। किसी किसी बच्चे का, जो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका लैंग्वेज लैंग्वेज में ही दोनों मिला करके साठ में पचास से ऊपर नंबर आता है और बाकी में उनके थोड़े थोड़े नंबर भी आते हैं तो वो CTET को क्वालिफाई कर जाते हैं। तो आज हम लोग लैंग्वेज में एक एक चीज़ की बारीकी से बात करेंगे कि हम कैसे तैयारी करें, क्या क्या पूछता है और आ, किस तरह से हम ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकते हैं और बच्चे लाते भी हैं। तो सबसे पहली बात कि आपका, मैं एक लैंग्वेज की बात नहीं करूंगा, आप दोनों जो भी आपका जो दोनों लैंग्वेज होगा, पेपर फर्स्ट का हो या पेपर सेकंड का हो, वन टू फाइव का हो या सिक्स टू एट का हो, आप दोनों को लेकर के चलिएगा। दोनों के सिलेबस लमसम सेम होते हैं, क्योंकि भाषा जो है वो भाषा का विकास, चाहे कोई भी भाषा हो, उस भाषा का विकास जो है एक ही तरीके से होता है। आप उस भाषा के बारे में अगर आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, तो उससे आप आराम से इसके क्वेश्चन सारे के सारे कर सकते हैं। मैं एक एक आपको टॉपिक और एक एक सिलेबस पे आज पूरी डिटेल्स में डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले हम हिंदी को लेकर के चलेंगे। हिंदी का मैंने आपको अभी आप यहाँ पे एक पीडीएफ बनाया हुआ है, इस पे बात करेंगे। लेकिन आप साथ ही साथ अगर आपका संस्कृत है सेकंड लैंग्वेज, या आपका इंग्लिश है, या आपका इंग्लिश फर्स्ट है, या और हिंदी सेकंड है, जो भी है सिलेबस यही होता है और इसी तरह से पूछता है। तो सबसे पहले आपसे जो तीस क्वेश्चंस रहेंगे लैंग्वेज में, उसमें से पंद्रह जो है, पंद्रह क्वेश्चंस जो है आपके वो अनसीन पैसेज से रहेगा, यानी उसको आप अपठित गद्यांश या अपठित पद्यांश कह सकते हैं, जिससे आपको और अनसीन पैसेज दे देगा और उसी से आपको क्वेश्चंस पूछता है। तो इसमें मैं बता रहा था कि टीचर्स के लिए एग्जाम्स होता है तो वो CTET या कोई भी जो है शिक्षक पात्रता परीक्षा में यह देखा जाता है कि आप उस अपठित गद्यांश को या पद्यांश को आप पढ़ करके कितना अच्छी तरह से आप उसको समझ सकते हैं कि उसके क्वेश्चंस आप अच्छे तरीके से दे सकते हैं। मेन इसका मकसद यही होता है पूछने का। तो अगर आप उस अपठित गद्यांश को या पद्यांश को पढ़ करके बढ़िया से उसको अगर आप समझ जाते हैं, उसके क्वेश्चंस अगर आप दे देते हैं, तो आप एक अच्छे शिक्षक हैं, आप एक अच्छे टीचर हैं। आप उस तरह से फिर बच्चों को भी आप बढ़िया से समझा सकते हैं, पढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए मेन जो है यही देखा जाता है। तो जो भी इसमें अपठित गद्यांश या पद्यांश पूछता है, जिसमें नौ नंबर के और छः नंबर, पंद्रह नंबर पूछते हैं, और इसी में जो है आपके कुछ ग्रामर्स के कुछ क्वेश्चंस होते हैं, ज़्यादा नहीं होते हैं ग्रामर्स के क्वेश्चंस। इसमें ग्रामर्स के जो है क्वेश्चंस दो तीन क्वेश्चंस होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तीन या चार से ज़्यादा नहीं होते हैं क्वेश्चन। बाकी के क्वेश्चंस जो हैं आपके उस पैसेज से पूछता है कि उस पैसेज को आप पढ़ लीजिए, समझ लीजिए और समझ करके उसी से क्वेश्चंस करता है और उसी का उत्तर आपको देना होता है। अगर सपोज करिए कि कोई आपको गद्य दे दिया है, यानी कि कोई एक पैराग्राफ दे दिया है किसी भी टॉपिक पे, आप सपोज करिए कि वो टॉपिक पे अगर लिख रहा है कि बिहार की राजधानी लखनऊ है, अगर सपोज करिए कि उस टॉपिक में लिखा हुआ है और अगर उससे रिलेटेड नीचे क्वेश्चन पूछता है अगर उससे कि बिहार की राजधानी कहाँ है, तो जो आपके गद्य में लिखा हुआ है वही आपको उत्तर देना होता है। आपको लखनऊ ही लगाना होगा, आपको पटना अगर ऑप्शन दिया है तो पटना नहीं लगाना होगा। तो इस गद्य में या पद में सिर्फ देने का मकसद यही होता है कि आप उसको कहाँ तक उसको समझ पा रहे हैं और उसका उत्तर आप बढ़िया से दे सकते हैं। तो इसमें गद्य और पद, ज़्यादातर बच्चों के जो हैं वो गद्यांश तो सही होते हैं, लेकिन पद जो होते हैं, जो कविता देता है, कविता से जो क्वेश्चन वो करता है पद से, वो उसमें बहुत सारे बच्चे जो है समझ नहीं पाते हैं, क्योंकि पद का क्या होता है कि जो कवि जो चीज़ लिखता है उसका क्या है कि अर्थ कुछ अलग निकलता है और उसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस करता है। तो मैं आज आप लोगों को सिलेबस की बात करूंगा, फिर एक एक करके हर टॉपिक की जो भी टॉपिक्स हैं मैं हर एक टॉपिक की आप लोगों को बढ़िया से तैयारी करा दूंगा, जिससे कि आपका कम मतलब दोनों लैंग्वेजेज में साठ नंबर अगर दोनों लैंग्वेजेज के हैं तो आपके पचास नंबर से ज़्यादा आ जाएं।
तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले हिंदी भाषा की अगर बात करें तो इसमें अपठित गद्य पूछेगा और पद पूछेगा, दोनों से क्वेश्चंस होंगे पंद्रह क्वेश्चन, जिसमें से दोनों में से दोनों पोर्शंस में से गद्य से भी और पद से भी एक दो ग्रामर्स इसमें से और एक दो ग्रामर्स भी पूछेगा। प्लस जो है उसके शीर्षक क्या अच्छी तरह से ये भी पूछता है कि इस पद का या इस गद्य का उपयुक्त शीर्षक क्या हो सकता है, और उससे जो क्वेश्चंस होगा उसको आपको पढ़ करके और उसके उत्तर टिक करने होते हैं, ओ एम आर में उसको रंगना होता है। तो इसके लिए मैं आपको अभी तो सिलेबस की बात करूंगा, बाद में मैं डिटेल्स में आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप गद्य में और पद में, ज़्यादातर जो पंद्रह नंबर है ना, बहुत सारे बच्चों का पंद्रह में पंद्रह नंबर रह जाता है। अगर अगर गलत होगा भी तो एक या दो गलत होगा, तेरह नंबर कहीं नहीं गए हैं। इसकी मैं आपको बाद में एक एक चीज़ को बता दूंगा। मैं खुद जो है अनसीन जो है पैसेज लेकर के, अपठित पद लेकर के, गद्य लेकर के, उससे मैं आप लोगों को क्वेश्चंस करवा करके सारा कुछ डिटेल्स में समझा दूंगा। तो आज हम लोग ये ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो, इसलिए आज हम लोग सिर्फ सिलेबस की बात करेंगे कि क्या-क्या पूछता है और कैसे तैयारी करें कि हमारा तीस में तीस नंबर या फिर साठ में हमारा साठ नंबर या पचास से ज़्यादा नंबर आए। और मैं बताया हूँ जैसे कि अगर किसी का भी पैंतालीस नंबर अगर दो पेपर्स में आ जाता है, दो पोर्शन में आ जाता है, तो उसका CTET आराम से वो क्वालिफाई कर लेता है। ठीक है, तो पंद्रह नंबर के आएंगे अनसीन पैसेज, अनसीन पैसेज से क्वेश्चंस होंगे और प्लस उसी से एक दो व्याकरण होते हैं। व्याकरण में ज़्यादातर पूछता है आपका प्रत्यय और उपसर्ग वगैरह या विलोम या कुछ पर्यायवाची वगैरह पूछता है। इससे ज़्यादा व्याकरण में बहुत सारे चीज़ नहीं पूछता है। उसके बाद से पंद्रह नंबर का पूछता है, तीस नंबर में से पंद्रह नंबर का पूछता है आपका पैडागोजी। पैडागोजी में आपको एक्चुअली हिंदी में ही नहीं, आपका पैडागोजी हर पोर्शन से पूछता है। आपका अगर वन टू फाइव की बात करें तो वन टू फाइव में अगर सपोज करिए आपके पांच पोर्शंस हैं, जिसमें कि सी डी पी है, चाइल्ड डेवलपमेंट, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, उसमें भी शिक्षा शास्त्र है, प्लस जो है अगर आपका मैथ है तो मैथ में भी आपका जो है पैडागोजी है, अगर आपका ई वी एस है तो ई वी एस में भी पैडागोजी है, हिंदी में भी पैडागोजी है, फर्स्ट लैंग्वेज में, और सेकंड लैंग्वेज अगर आपका कोई है उसमें भी पैडागोजी होता है। तो अगर हम लोग देखा जाए तो टोटल पैडागोजी जो है वो आपका सत्तर नंबर के आता है, आता है सत्तर नंबर, क्योंकि पहला वाला जो पोर्शन होता है उसमें दस नंबर का पैडागोजी होता है और पंद्रह नंबर का जो है आपका इंक्लूसिव एजुकेशन होता है, समावेशी शिक्षा। बाकी के जो भी पोर्शंस हैं उन सब में से पंद्रह पंद्रह नंबर्स के आपके शिक्षण के आते हैं, पैडागोजी के क्वेश्चंस होते हैं। तो जिस अभ्यर्थी के, जिस बच्चे का अगर शिक्षा शास्त्र यानी पैडागोजी यानी शिक्षण अगर अच्छे से तैयार है तो उसका CTET क्वालिफाई करने से कोई नहीं रोक सकता है।
तो पैडागोजी पे विशेष आपको ध्यान देना। पैडागोजी का मतलब ये हुआ कि जो भी पोर्शन है, जो भी विषय है, उस विषय को हम लोग बच्चे को किस तरीके से पढ़ाएं, उस विषय को हम लोग बच्चे को किस तरीके से पढ़ाएं कि वो उसको समझ जाए। मेन वही होता है कि अगर हिंदी है, हिंदी विषय है तो हिंदी को हम लोग किस तरह से बच्चों को पढ़ाएं, या संस्कृत है या इंग्लिश है तो हम लोग उसको किस तरह से उसको पढ़ाएं, या मैथ है या या ईवीएस है, पर्यावरण अध्ययन है, तो किस तरह से पढ़ाएं कि उसको समझ में आए। तो शिक्षा शास्त्र यानी पैडागोजी में उसी से संबंधित क्वेश्चंस होते हैं। तो आज हम लोग हिंदी में या लैंग्वेज की बात कर रहे हैं तो सबसे पहला जो है उसमें एक आपका टॉपिक होता है पैडागोजी में अधिगम एवं अर्जन। अधिगम एवं अर्जन से डिफिनिट क्वेश्चंस पूछता है। CTET की सबसे बड़ी ये खूबी है कि जो भी सिलेबस उसका है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन करता है। कोई भी क्वेश्चंस जो है वो बाहर से नहीं करेगा, जो उसका सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस करता है, एक भी बाहर के क्वेश्चन नहीं होता है। तो अगर आप उसके सिलेबस के हिसाब के अकॉर्डिंग अगर आप तैयारी कर लेते हैं तो आप बहुत ही ईजी वे में आसानी से कम समय में तैयारी करके आप CTET को क्रैक कर सकते हैं, CTET को क्वालिफाई कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक है वह है आपका पैडागोजी का अधिगम एवं अर्जन। अधिगम एवं अर्जन से हर साल हमेशा हमेशा क्वेश्चंस करता है। तो इसमें आपको क्या पढ़ना होता है अधिगम एवं अर्जन में कि अधिगम क्या है, अर्जन क्या है, उसकी अवधारणा, उसके अर्थ, उसकी परिभाषा और उसके प्रकार, कि अधिगम के क्या प्रकार हैं, ये सब पढ़ना होता है। साथ ही साथ कि इसके संदर्भ में, किसके संदर्भ में, तो अधिगम और अर्जन के संदर्भ में बहुत से जो विद्वान हैं, जो मनोवैज्ञानिक हैं, उनके क्या विचार हैं तथा अधिगम और अर्जन को कौन-कौन से कारक जो है प्रभावित करते हैं, और साथ ही बालकों में हम किस तरह से इसको भाषा का विकास कर सकते हैं, क्योंकि हम भाषा का ही पोर्शन है तो भाषा का बालकों में किस तरह से हम विकास कर सकते हैं, और भाषा का जो विकास है वह प्रारंभिक और वास्तविक अवस्था में होती है तो किस तरह से होगी, और साथ ही साथ बच्चों में शब्द भंडार जो है उम्र के हिसाब से बच्चों में कितने कितने शब्द भंडार होते हैं, तो ये चीज़ जो है अधिगम और अर्जन के अंतर्गत आएगा और हमेशा हर पोस्ट हर पोस्ट पोर्शन से क्वेश्चंस करता है CTET. तो आज हम लोग डिटेल्स में अंदर तो जा कर के बात नहीं करेंगे कि क्या क्या उसमें कैसे तैयारी किया जाता है, वो मैं दूसरे वीडियो में बनाऊंगा। आज सिर्फ अगर सिलेबस की बात करते हैं कि आपको पढ़ना क्या क्या है, तो सबसे पहला जो है इसमें टॉपिक पैडागोजी में वह है अधिगम एवं अर्जन, ठीक है। उसके बाद से दूसरा जो है वह है भाषा शिक्षण के सिद्धांत। भाषा शिक्षण के सिद्धांत जो है अगर हम लोग कोई भी भाषा का शिक्षण कर रहे हैं, अगर हम लोग चाहे कोई भी भाषा हो, हिंदी हो या संस्कृत हो या जो भी है भाषा है, तो उसमें क्या है कि उसके उसको भाषा का शिक्षण करने के क्या सिद्धांत हैं, उन सिद्धांतों की इसमें बात किया जाएगा इस पोर्शन में कि भाषा या भाषा शिक्षण का क्या अर्थ होगा एवं उसका महत्व क्या है, उसका भाषा शिक्षण का उद्देश्य क्या है और उसके सिद्धांत क्या हैं। उसके बाद से भाषा शिक्षण के नियम क्या होते हैं। अगर हम लोग भाषा का अगर भाषा सीखते हैं या बच्चों को भाषा सिखाते हैं तो उसको भाषा सिखाने के कुछ नियम होते हैं, उनकी कुछ विधियाँ होती है और उनके कुछ गुण और दोष होते हैं। क्योंकि बच्चा अगर कहीं गलती करता है तो कैसे गलती कर रहा है, क्या गलती कर रहा है और भाषा शिक्षण का क्या लक्ष्य है होना चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में भाषा शिक्षण के सिद्धांत में हम पढ़ते हैं। उसके बाद से जो तीसरा टॉपिक है वह है तीसरा टॉपिक भाषा के कार्य एवं इसके विकास में बोलने एवं सुनने की भूमिका। ठीक है, ये जो है तीसरा टॉपिक है पैडागॉजी का। इससे भी क्वेश्चन हमेशा करता है कि अगर हम भाषा को सीख रहे हैं या बच्चों को भाषा सिखा रहे हैं तो वह किस तरह से कार्य करता है और जो है या भाषा के विकास में बोलने और सुनने की क्या भूमिका है। तो इसके अंतर्गत जो है हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, तो भाषा के भाषा एवं उसके कार्य, भाषा क्या है, उसके कार्य क्या हैं, उसके महत्व क्या होते हैं और भाषा का विकास को प्रभावित करने वाले क्या क्या कारक होते हैं। यहाँ पे हम लोग ऊपर जो है देख रहे थे कि ऊपर हम लोगों ने पढ़ा था कि भाषा शिक्षण के सिद्धांत थे, भाषा शिक्षण के सिद्धांत इसमें और भाषा शिक्षण के क्या उद्देश्य हैं। अब नीचे वाला जो टॉपिक है तीसरा टॉपिक, यह है आपका भाषा के कार्य। तो इसमें मैं बता रहा था कि भाषा का विकास को, अगर भाषा बच्चों में विकास हो रहा है, भाषा का विकास हो रहा है, तो उसको कौन कौन से कारक जो है उसको प्रभावित करेंगे, ये होता है। और साथ ही साथ कि भाषा के विकास में सुनने और बोलने की क्या भूमिका होती है, ये इस टॉपिक के अंतर्गत ये हम लोग पढ़ेंगे। और ये जो है सारे के सारे टॉपिक जो है इम्पोर्टेंट है और सबसे क्वेश्चंस करता है CTET और हमेशा आता है। आप किसी भी साल का पेपर उठा करके देख सकते हैं। उसके बाद जो चौथा टॉपिक आता है पैडागॉजी में लैंग्वेज का, वह है कि उस लैंग्वेज में उस भाषा का अधिगम में व्याकरण की क्या भूमिका है। क्योंकि कोई भी भाषा, अगर हम भाषा के बारे में कहा गया है कि कोई भी भाषा को, भाषा क्या है कि अगर उसको हम शुद्ध शुद्ध लिखना, बोलना, पढ़ना क्यों हम लोग भाषा के अंतर्गत उसको लेते हैं, ये मैं आपको फिर बताऊंगा जब व्याकरण पढ़ाऊंगा तो। तो इसमें क्या है कि आपका जो चौथा टॉपिक है, चौथा टॉपिक में है कि भाषा अधिगम में व्याकरण की भूमिका। अगर हम लोग भाषा को सीख रहे हैं, बच्चों को सिखा रहे हैं, तो उसमें व्याकरण की क्या भूमिका है। तो इसमें हम लोग जो पढ़ेंगे उसमें ये पढ़ेंगे कि भाषा एवं व्याकरण क्या है, भाषा अधिगम में व्याकरण की भूमिका क्या है, व्याकरण शिक्षण के क्या उद्देश्य हैं, उनकी विधियां क्या हैं, उसकी प्रक्रिया क्या है, और भाषा अधिगम को हम लोग किस तरह से इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, रुचिकर बनाने के क्या-क्या उपाय हैं, तथा संप्रेषण कौशल, संप्रेषण कौशल एवं लेखन कौशल के विकास में व्याकरण का क्या महत्व है। इसमें जो है, इस टॉपिक में हम लोग यही पढ़ेंगे ज़्यादातर कि भाषा अगर हम लोग बच्चों को सिखा रहे हैं या खुद सीख रहे हैं तो उसमें व्याकरण की क्या भूमिका होती है। ठीक है, इसके बाद जो पांचवा जो टॉपिक आएगा पैडागोजी का, वह है भाषाई विविधता वाले कक्षा कक्ष की समस्याएं। हम लोग जानते हैं, हम लोग पढ़े हैं कि विविधता, भाषाई विविधता वाले जो कक्षा होते हैं वह, वह जो है एक तरह से बहुत ही लाभदायी होते हैं बच्चों के लिए भी और शिक्षक के लिए। ठीक है, उसमें समस्याएं बहुत सारी आती हैं। तो इस पोर्शन में यही पढ़ना है कि जो कक्षा है जिसमें बहुभाषिकता है, यानी कि तरह-तरह के लैंग्वेज वाले, तरह-तरह के भाषा वाले बच्चे उस कक्षा में अगर बैठते हैं और अगर वो <clears throat> भाषा सीख रहे हैं तो कौन-कौन सी समस्याएं आ सकती हैं। तो इस पोर्शन में हम पढ़ेंगे भाषाई विविधता या बहुभाषिकता क्या है, बहुभाषिकता को बढ़ाया, बढ़ा, बढ़ावा देने की क्यों ज़रूरत है। ये जो बहुभाषिकता होता है, बहुभाषिकता का मतलब कि आपकी कक्षा में बच्चे कई भाषा बोलने वाले बच्चे होते हैं, या एक बच्चा एक से ज़्यादा भाषा को जानता है, बोल सकता है, समझ सकता है, या आपके कक्षा में जितने भी बच्चे हैं, विविध प्रकार के बच्चे हैं, वो अलग-अलग तरह से अलग-अलग परिवेश से आते हैं, तो उन अलग-अलग भाषा को जान करके उनकी जानकारी होती है बच्चों में, तो वो किस तरह से अध्यापक के लिए एक समस्या बनकर आता है और बहुभाषिकता जो है वो किस तरह से वो लाभदायक भी है। इस टॉपिक में हम लोग ये चीज़ पढ़ेंगे। उसके बाद से ये जो भाषाई विविधता है वह उसके लाभ क्या है, उसके लाभ क्या हैं और भाषा विविधता वाली कक्षा में भाषा शिक्षण की क्या क्या चुनौतियां हैं और उन जो चुनौतियां से जो उन जो समस्याएं आएंगी उन समस्याओं का क्या समाधान है, इस टॉपिक में हम लोग इस चीज़ का अध्ययन करेंगे। उसके बाद से आता है अगला टॉपिक, वो है भाषा कौशल, लैंग्वेज स्किल। इसमें जो है भाषा कौशल में हमेशा क्वेश्चंस करता है। इसमें हम लोग भाषा कौशल के क्या अर्थ हैं, उसके क्या प्रकार हैं, महत्व, उद्देश्य एवं विधियां पढ़ेंगे, जिसमें से कि भाषा कौशल में मेन होता है सुबोपली। सुबोपली आप लोग सभी लोग पढ़े होंगे, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, क्योंकि भाषा का जो विकास होता है वो इसी क्रम में होता है। सबसे पहले बच्चा सुनता है, फिर बोलता है, फिर पढ़ना जानता है, सीखता है, उसके बाद लिखना। तो भाषा कौशल में विशेषकर जो सुबोपली है वो क्या होता है, अलग-अलग बच्चे जो है वो सुनने को किस तरह से उसके सुनने के बारे में उनकी स्किल बढ़ेगी, फिर बोलना, फिर पढ़ना, लिखना, ये सब इन सब चीज़ों के बारे में भाषा कौशल में हम अध्ययन करते हैं। फिर अगला टॉपिक है आपका भाषा बोध। भाषा बोध में जो है सुनना, बोलना, पढ़ना एवं लिखना में जो प्रवीणता होता है उसका किस तरह से हम लोग मूल्यांकन करते हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इससे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछता है। आपका कोई भी लैंग्वेज हो उसमें इससे क्वेश्चंस ज़रूर होते हैं। और ये जो मूल्यांकन है, ये मूल्यांकन एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपका हर पोर्शन से इससे क्वेश्चंस होता है, क्योंकि जो भी चीज़ हम लोग सीखते हैं वो सब कुछ डिपेंड करता है इसके मूल्यांकन पे, इवैल्यूएशन पे। क्योंकि मूल्यांकन का अगर मैं आप लोगों को अर्थ बताऊं, अगर मैं डिटेल्स में पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा ही, लेकिन अभी मैं बता रहा हूं कि हम लोग या कोई भी बच्चा, उसका कुछ ना कुछ उद्देश्य होता है, एम होता है, वह अपने उद्देश्य में कहाँ तक पहुँच पा रहा है, पूरा कर पा रहा है, अपने उद्देश्य को प्राप्त कर पा रहा है, उसी को हम लोग जिस तरीके से मापते हैं कि वो अपने उद्देश्य में कहाँ तक पहुँचा है, कहाँ तक प्राप्त कर रहा है, उसी को हम लोग मूल्यांकन कह सकते हैं। ठीक है, तो इससे क्वेश्चंस बहुत सारा होता है कि मूल्यांकन क्या होता है, इवेल्युएशन क्या होता है, उसका क्या अर्थ होता है, उसकी आवश्यकता क्या है, क्यों उसकी आवश्यकता है इवेल्युएशन की, उसका महत्व क्या है, उसका उद्देश्य क्या होता है और मूल्यांकन का प्रकार क्या होता है, मूल्यांकन कितने प्रकार से हम लोग कर सकते हैं, उसकी क्या विधियां होती हैं और उसकी क्या विशेषताएं हैं। इस टॉपिक में इससे क्वेश्चंस पूछता है। उसके बाद से जो अगला टॉपिक आता है, सेकंड लास्ट टॉपिक है ये। इस टॉपिक में जो है वह आता है आपका शिक्षण सहायक सामग्री। हम लोग कोई भी शिक्षण अगर बच्चों को कराते हैं, पढ़ाते हैं, लैंग्वेज हो या कोई भी हो, तो उसमें बहुत सारे शिक्षण कराने के लिए बहुत सारे सहायक सामग्री जो है वह आते हैं, जिससे के थ्रू हम लोग शिक्षण को अच्छे तरीके से करा सकते हैं, सुगम बना सकते हैं और बच्चों को हम लोग अच्छे प्रकार से सिखा सकते हैं। तो इसमें इस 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 टॉपिक पे जो है शिक्षण सहायक सामग्री से क्वेश्चंस करता है। तो शिक्षण सहायक सामग्री क्या है उसकी परिभाषा पूछ सकता है, उससे क्वेश्चंस होगा, उसके महत्व के बारे में पढ़ेंगे, उसके प्रयोग के उद्देश्य क्या होते हैं, उसका कार्य क्या है और प्रकार क्या होता है। और साथ ही साथ अगर हम लोग कोई भी शिक्षण सहायक सामग्री इस्तेमाल कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं बच्चों को सिखाने के लिए, तो उस पे उस समय जो है हमको क्या ध्यान देने योग्य बातें होती है ये जानना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि बच्चे की अवस्था जो है या उसका उम्र जो है वह उस शिक्षण सहायक सामग्री का जो भी सामग्री है वह होता नहीं है और अध्यापक जो है, शिक्षक जो है उस चीज़ को उसको बताने लगते हैं तो बच्चा नहीं समझ पाएगा। तो इसमें क्या ध्यान देने योग्य बातें होती हैं यह जो है इस टॉपिक में शिक्षक सहायक सामग्री में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद से जो लास्ट टॉपिक है पैडागोजी का, वह है उपचारात्मक शिक्षण। क्योंकि कोई भी हम लोग अगर शिक्षण करते हैं या कोई भी लैंग्वेज का शिक्षण हो या कोई भी शिक्षण हो, पैडागोजी हो, उसमें बहुत सारा जो कमियां होती हैं उनको हम किस तरह से दूर करते हैं वो जो है इस टॉपिक में हम लोग पढ़ते हैं। और ये जो है लास्ट टॉपिक है, इसमें क्या-क्या हम लोग पढ़ेंगे, तो इसमें जो है आपका उपचारात्मक शिक्षण क्या है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है हिंदी में उपचारात्मक शिक्षण, लेकिन ये जो चीज़ है वो आपका हर लैंग्वेज में होगा। तो सिलेबस लमसम सेम होता है लैंग्वेज का, CTET में भाषा का। बस आपको अगर आप एक की तैयारी करेंगे और दूसरे लैंग्वेज का अगर आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, तो ऑटोमेटिक आपका वो तैयार हो जाएगा। इस तरह से आप एक एक चीज़ को अगर एक लैंग्वेज को बढ़िया से तैयार करेंगे तो आपका दूसरा ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो इसमें उपचारात्मक शिक्षण में हम लोग उपचारात्मक शिक्षण क्या है, उसका निदान एवं उपचारित शिक्षण का महत्व क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे, उसके उद्देश्य के बारे में पढ़ते हैं और भाषा का दोष, अगर हम लोग जो भी बच्चों को भाषा का शिक्षण करा रहे हैं उसके दोष क्या हैं और उच्चारण में उपचारी शिक्षण की आवश्यकता। अगर हम लोग किसी बच्चे को भाषा पढ़ा रहे हैं, वो उच्चारण कर रहा है तो उच्चारण कर रहा है तो उसमें जो है उपचारी शिक्षण जो हम लोग कराएंगे उसकी क्या आवश्यकताएं होती हैं और उसके दोषों के क्या कारण होते हैं, उच्चारण के दोष के क्या कारण हो सकते हैं, उसके क्या प्रकार होते हैं और दोषों का किस तरह से हम लोग निराकरण कर सकते हैं, दोषों को किस तरह से हम लोग दूर कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें पढ़ेंगे इस टॉपिक में। साथ ही साथ जो अगर हम लोग बच्चों को भाषा कौशल सिखा रहे हैं, भाषा के बारे में पढ़ा रहे हैं, तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारे बच्चों में भाषा सीखने से संबंधित कुछ विकार होते हैं, वो सीख नहीं पाते हैं, उनके अंदर दिक्कतें आती हैं। ये इससे क्वेश्चंस हमेशा एक नंबर या दो नंबर के, एक नंबर के क्वेश्चन तो डेफिनेट आता ही आता है, क्योंकि इसमें भाषा सीखने से संबंधित जो विकार होते हैं, जैसे आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, डिसलेक्सिया, एप्रेक्सिया, अफेजिया, एलेक्सिया और डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया, इनसे क्वेश्चंस एक क्वेश्चंस ज़रूर होता है। तो आज जो है, आज के हम लोग हम लोग इस वीडियो में <clears throat> लैंग्वेज में क्या पढ़ना है, कैसे तैयारी करना है कि हमारा ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए। और अगर हम लोग एक लैंग्वेज को तैयार कर लेंगे, अगर तीस नंबर जो है, तीस नंबर का अगर एक लैंग्वेज होता है तो हमारा अगर इसको बढ़िया से तैयार कर लेंगे तो हमारा दूसरा लैंग्वेज ऑटोमेटिक तैयार हो जाएगा, क्योंकि कोई भी भाषा सीखने का तरीका एक ही होता है, एक ही तरीके से हम लोग भाषा को सीख सकते हैं। तो आज ये जो है, ये पूरा का पूरा सिलेबस पे हम लोग चर्चा किए हैं कि क्या पढ़ना होता है। इसमें से जो पंद्रह नंबर जो है आपका अनसीन पैसेज, इसमें से ज़्यादातर बच्चे गद्य में तो कोई दिक्कत नहीं होता है, आराम से ज़्यादा नंबर ला, ला देते हैं। पद में दिक्कत होता है, उसको मैं अच्छे से तैयारी करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। मैं नेक्स्ट वीडियो में कि पद को किस तरह से हम लोग समझ सकते हैं, कवि का क्या भाव होता है, उससे क्या क्वेश्चन समझ सकते हैं। और जो पंद्रह नंबर का जो है, पंद्रह नंबर के जो है आपका जो पैडागोजी होता है, इसके क्या क्या सिलेबस थे, इस पे हम लोग चर्चा कर लिए हैं। आप लोग जो है Hindi Club के साथ बने रहिए और मैं आप लोगों को CTET की की पूरी की पूरी सिर्फ लैंग्वेज ही नहीं और भी जो सब्जेक्ट्स हैं उसके लिए सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है किस तरह से तैयारी करें, किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा नंबर हम ले आएँ, इन सब के बारे में आपको बताता रहूँगा। आप लोग जो इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसको अपने और मित्रों को पास फॉरवर्ड कीजिए ताकि उनका जो है ये तैयारी हो सके। क्योंकि अभी जो है ज़्यादातर जो कोरोना को लेकर के पूरे भारत में जो लॉकडाउन चल रहा है तो कोई भी शिक्षण संस्थान जो है, कोचिंग है, वो सब कुछ जो है बंद है। तो इसलिए आप लोग के लिए तैयारी करने के लिए, अच्छा नंबर लाने के लिए ये सब जो है वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा। कोई भी अगर आप लोगों को इस टॉपिक पे, इस लैंग्वेज से या किसी भी चीज़ से अगर कुछ भी अगर क्वेश्चंस करना हो, कुछ भी मन में डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, या फिर मैं नंबर अपना दे दूंगा कमेंट में, आप डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही कि CTET में जो है लैंग्वेज में किस तरह से हम ज़्यादा नंबर लाएं, क्या पढ़ें, तो ये पूरा का पूरा सिलेबस था। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, बने रहिए इसी तरह से।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।